नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे channel computer mobile and technology पे स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे अंसरचनात्मक थ्रेट्स के बारे में। जी हाँ, जैसे कि मैंने पहले आपको बताया कि हम ये जो टॉपिक जो थ्रेट्स हैं उनके प्रकारों के बारे में हम बात करेंगे। तो इस वीडियो में हम अंसरचनात्मक थ्रेट्स के बारे में बात करेंगे, जिसे हम Unstructured threats कहते हैं। इसमें कौन लोग आते हैं इसके बारे में हम बात करेंगे। तो इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले यदि आपने हमारे YouTube channel subscribe नहीं किया है तो आप नीचे में रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है, आप उस पर जाके हमारे जो चैनल है उसे सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपको सब्सक्राइब कर लेना चाहिए क्योंकि हम इसमें computer mobile and technology से संबंधित साथ ही साथ hacking security से संबंधित वीडियोस अपलोड करते हैं, तो आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और जो आपके फ्रेंड्स हैं उन्हें भी शेयर कीजिए, अगर उनको भी इन सबसे इंटरेस्ट है तो वो भी इन्हें सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं अंसरचनात्मक थ्रेट्स के बारे में। अंसरचनात्मक थ्रेट्स में वे लोग आते हैं जो जिनके पास ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ये सब का कुछ खास नॉलेज नहीं होता। कहने का मतलब ये है कि वो प्रोफेशनल इन नॉलेज के बारे में अच्छे से नहीं जानते, वे लोग इसमें आते हैं। या जो बिगिनर हैकर आप कह सकते हैं, जैसे आजकल जो युवा है वो युवाओं को जो हैकिंग के एक्टिविटीज है, जो हैकिंग के सीखने के जो ललक है वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहा है, तो वे सब इसमें आते हैं। वे क्या है, देखिए इसमें वे हैकर होते हैं जिसके पास जो अनुभव नहीं होता, या वे लोग होते हैं जिसके पास जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज इन सब का खास अनुभव नहीं होता। वे किसी टूल के माध्यम से या किसी भी जो सॉफ्टवेयर है इन सब के माध्यम से हैकिंग को करते हैं। जैसे सेल स्क्रिप्ट हो गया, क्रैकर हो गया जिसमें पासवर्ड को क्रैक किया जाता है, इन सब जो टूल मार्केट में अवेलेबल होते हैं इन सब टूल का उपयोग करके ये लोग हैकिंग को अंजाम देते हैं और जो अपने फ़ायदे के लिए किसी चीज़ को हैक करते हैं या अपने जो इंजॉय के लिए हैक करते हैं, वे सभी लोग ये अंसरचनात्मक थ्रेट्स के अंतर्गत आते हैं। इसमें क्या होता है, जो अंसरचनात्मक थ्रेट्स कहते हैं, इस थ्रेट्स में ये जो हैकर्स होते हैं या जो बिगिनर्स होते हैं जो इन चीज़ों को सीखते हैं, जिनके पास नॉलेज नहीं, उतना ज़्यादा नॉलेज नहीं होता इसके बारे में, तो वो किसी कंपनी या किसी भी सॉफ्टवेयर को मतलब किसी कंपनी के जो वेबसाइट हैं उन्हें हैक कर देते हैं और उन्हें ये भी नहीं पता होता कि क्या वो वेबसाइट हैक हो गया या नहीं हो गया। क्योंकि देखिए कोई भी सॉफ्टवेयर वो यूज़ करते हैं उसमें पहले से जो स्क्रिप्ट होते हैं इस प्रकार वर्क करेगा वो सभी चीज़ होते हैं, केवल आपको कुछ कमांड देना होता है, उसके थ्रू आप किसी भी वेबसाइट या किसी भी चीज़ को हैक कर पाते हैं। तो ये सभी जो चीज़ें हैं अंसरचनात्मक थ्रेट्स के अंतर्गत आता है। ये वीडियो इतना ही, हम और दूसरे जो थ्रेट्स है के बारे में हम और बात करेंगे। धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए।